Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि PONY STYLE में हेयर कट करने के बाद में मल्टी हेयर कटिंग का लुक घर बैठे हम कैसे ला सकते हैं। ये आप till to end video watch करिए, तभी आपको अच्छे समझ में आएगा। और बहुत ही इजी मेथड में ये मल्टी लेयर वाला हेयर कट आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, तो ध्यान से देखिएगा। और वीडियो पर जाने से पहले लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक छोटी सी बेल आइकॉन है जिस पर क्लिक करके आप ऑन कर दीजिए बटन को, जिससे नोटिफिकेशन हमारे वीडियो के आप तक आसानी से पहुंच सकें और आप हमारे वीडियो का पूरा पूरा लाभ उठा सकें। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर में करने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करिएगा। नए वीडियो के लिए आपके कमेंट्स चाहते हैं, इस वीडियो के बारे में भी आपके कमेंट्स चाहते हैं। ये इस तरह से देखिए, हम आर्टिफिशियल हेयर में पोनी बनाकर आपके सामने एक मल्टी लेयर का हेयर कट करके बताएंगे। और ये लॉकडाउन का माहौल जो चल रहा है उसमें हम पार्लर नहीं खोल रहे हैं, इसलिए हमने आपके लिए सोचा कि इस तरह से आर्टिफिशियल हेयर पर हम पोनी बनाकर एक अच्छे अंदाज में नई स्टाइल में आपके सामने मल्टी लेयर घर बैठे किस तरह से कर सकते हैं वो आपको सिखा देते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से हमने सारे हेयर को जो सुलझाया है और आप देखेंगे कि किस तरह से हमने एक चेयर पर, अपने पार्लर में चेयर पर हमने इस तरह से आर्टिफिशियल हेयर को इस तरह से सेट किया है, जिससे कि आपको हेयर कट का नज़ारा दिखा सकें। और ये देखिए आर्टिफिशियल हेयर किस तरह से मल्टी लेयर के रूप में कन्वर्ट होते हैं वो देखिएगा। सबसे पहले हमने हेयर को सुलझाने का काम किया जिससे कि सारे टेंगल रिमूव हो जाए। आप प्लीज़ यही ध्यान में रखिए कि ये क्लाइंट हैं और आर्टिफिशियल हेयर नहीं है, तभी आपको एक अच्छी फीलिंग होगी और वीडियो अच्छे से समझ में आएगा। ये हम वाटर स्प्रे करेंगे, हेड वॉश किए हुए हेयर रहेंगे और फिर हमने कॉम्ब करके अच्छे से हेयर को सुलझाने का काम किया है। बहुत ही आसान तरीके से ये हम जो हेयर कट आपको बताएंगे, कोई मुश्किल नहीं है, आप घर बैठे भी कर सकते हैं। अच्छे से कॉम्ब किया, सुलझाया और हमने ये हेयर जो हैं इनको टू पार्ट में डिवाइड कर दिया। सेंटर पार्टिंग करके बैक एरिया से हमने टू पार्ट में हेयर को डिवाइड किया और राइट हैंड साइड के हेयर का हम पहले कट करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड के हेयर का कट बाद में करेंगे। इसलिए लेफ्ट हैंड साइड के हेयर को हमने लॉक कर दिया है और राइट हैंड साइड के हेयर को हम, आप देखिए, बिल्कुल ईयर की सीध में लेकर गए हैं। ईयर की सीध में ले जाने के बाद में हम सुलझाते हुए लेकर जाएँगे। हम ग्रिपिंग अच्छी सी करेंगे हाथ पर, जिससे कि ये हेयर सारे हमारे मुट्ठी में आ जाएँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा थिन हेयर भी नहीं है, काफ़ी ग्रोथ अच्छी है। और हम ईयर के साइड में लेकर गए और 90 डिग्री पर हेयर को हाइट देकर हमने एक RubBER BAND लगा दी है। 90 डिग्री पर हमने RubBER BAND लगाई है हेयर को ले जाकर। और ये आप देख रहे हैं कि जब 90 डिग्री पर कॉम करते हुए ले गए तो जितने भी जो छोटे बड़े हेयर हैं, एक गाइडलाइन के रूप में छोटे हेयर दिखाई दिए, बाकी जो छोटे बड़े हेयर हैं उनका हम कट कर देंगे और इस तरह से ये बहुत ही आसानी के साथ में आपको हेयर कट दिखाई देगा। सबसे पहले हमने राइट हैंड साइड के हेयर की 90 डिग्री पर ले जाकर पौनी बना दी है। अगर आप चाहें तो एक एक पौनी का भी कट कर सकते हैं या फिर देखिए दोनों साइड के हेयर का हम पहले पौनी बना लेंगे और उसके बाद में एक साथ कट करेंगे। मेरे ख्याल में ये ठीक रहेगा जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। हमने राइट हैंड साइड की ये पौनी बना ली है। अब देखिए लेफ्ट हैंड साइड का हमने लॉक खोला है और कॉम करते हुए हेयर को वही ईयर की सीध में लेकर गए। आप देख रहे हैं कि किस तरह से आपको पूरा दिखाई दे रहा है और ये बहुत अच्छे से हेयर कट होगा। एक शानदार मल्टी लेयर का हेयर कट होगा। राइट हैंड साइड की तरह ही बिल्कुल मेथड फॉलो करना है लेफ्ट हैंड साइड की तरफ भी। कॉम करते हुए हम ईयर की सीध में लेकर गए और 90 डिग्री तक हमने इन हेयर की हाइट ऊंची कर दी है। और ऊंची करने के बाद में देखिए हमने RubBER BAND लगा दिया है। ये RubBER BAND लगाने के बाद में दोनों साइड के हेयर का जो हम ग्राफ बनाना चाह रहे हैं वो बन गया एक तरह से आप देख रहे हैं। ये लेफ्ट हैंड साइड के भी हेयर का हमने RubBER BAND लगाकर लॉक कर दिया। अब देखिए आपने देखा कि दोनों साइड के हेयर में RubBER BAND लग गया। अब पहले अब अब हम राइट हैंड साइड के हेयर का आ, कट करेंगे। कट करने का तरीका बहुत ही इजी मेथड होगा, आप ध्यान से देखिए प्लीज़। अभी सबसे पहले हम इन हेयर को कॉम करेंगे। जो RubBER BAND लगी हुई है उसके बाहर के हेयर को हम कॉम करते हुए देखिए इस तरह से 120 पर लेकर आए। और 120 पर लाने के बाद में आप देख रहे हैं कि एक गाइडलाइन जो सबसे छोटी है वो दिखाई दे रही है, बाकी हेयर लॉन्ग हैं, छोटे बड़े हैं। तो हमने फिंगर ग्रिपिंग के साथ में इक्वल हेयर को लिया और बिल्कुल स्ट्रेट हेयर कटिंग की है, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये देखिए बहुत ही जल्दी आसानी के साथ में ये हेयर कट हो गया।
फिनिशिंग एक बार हम दोबारा से देंगे जिससे कि कोई अनइवन हेयर दिखाई दे रहे हैं तो वो थोड़े से ठीक हो जाएं। अब बात करते हैं हम लेफ्ट हैंड साइड के हेयर की। लेफ्ट हैंड साइड के हेयर में भी उसी तरह से same to same right hand side की तरह हेयर का कट करेंगे। ये आप देख रहे हैं हम 120 तक हेयर को ले गए हैं और 120 तक ले जाने के बाद में आपने देखा फिंगर ग्रिपिंग हमने हेयर में की हुई है। फिंगर ग्रिपिंग के साथ में ये गाइडलाइन जो दिखाई दी है सबसे छोटे हेयर, उससे मैच करते हुए हमने सारे हेयर का कट किया है। जो छोटे बड़े हेयर थे उनका कट कर दिया और गाइडलाइन वही थी जो सबसे छोटी हेयर दिखाई दे रहे थे उसको हमने गाइडलाइन माना और फिर उससे मैच करते हुए हेयर को कट कर दिया। ये देखिए बहुत ही आसानी के साथ में दोनों साइड के हेयर का कट हो गया। अगर आपको थोड़ा डाउट होता है तो फिनिशिंग आप दीजिए, फिनिशिंग हम पूरी तरह से अच्छी तरह से देंगे जिससे कि कोई भी छोटे बड़े हेयर का रूप हमको दिखाई ना दे। फ्रेंड्स, इससे पहले भी काफ़ी सारे मल्टी लेयर का हेयर कट किया हुआ है, आपने देखा है और आपके कमेंट्स के ज़रिए मालूम होता है कि वो आपको बहुत पसंद आए हैं। और आज हम इस तरह से बता रहे हैं आपको कि घर बैठे आप आसानी से अपने मल्टी लेयर का लुक दे सकते हैं इस लॉकडाउन के माहौल में, और करने का तरीका हमने आपको बता दिया है। और ये बहुत ही अच्छा लुक आएगा इन हेयर का और आसानी से कोई पार्लर जाने की आवश्यकता भी नहीं होगी, आप घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। अब देखिए, पहले हम राइट हैंड साइड के हेयर का RubBER BAND खोलेंगे और फिर लेफ्ट हैंड साइड के हेयर का RubBER BAND खोलेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं दोनों साइड के हेयर का हमने जो पौनी बनाई थी उसका RubBER BAND खोला और अब देखिए ये कितना सुंदर नज़ारा है हेयर कटिंग का। आप देखिए हमने दोनों साइड के हेयर का RubBER BAND खोल दिया है पौनी का और अब ये तो बहुत ही शानदार, वो कितना अच्छा लग रहा है। आप खुद देख रहे हैं कि किस तरह से मल्टी लेयर का लुक हमारे सामने दिखा है। हमको भी ये आश्चर्य हो रहा है कि बेजान हेयर में इतना अच्छा लुक है तो जानदार हेयर में कितना शानदार लुक होगा। ये देखिए हमने ये क्लचर लगाया ऊपर और बिल्कुल आप देखिए लेयर की स्टाइल में लुक दिखाई दे रहा है और बहुत ही अच्छा लुक आया है इस हेयर कटिंग का। तो आप आसानी से कर भी सकते हैं और एक नया लुक दे सकते हैं। फ्रेंड, विश्वास है ये वीडियो आपको बिल्कुल यूज़फुल रहेगा और काफ़ी अच्छे से आपने देखा कि बेजान हेयर में इतने सुंदर हेयर कटिंग का रूप हमारे सामने आएगा, इतनी उम्मीद नहीं थी। प्लीज़ अगर आपको हमारा ये वीडियो यूज़फुल रहता है, लाइक होता है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं बहुत जल्दी, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।